Hello guys, कैसे हैं आप सभी, दोस्तों अगर आपके free fire में भी speed royal का problem आ रहा होगा, जैसे आप game open कर रहे हैं, आपको speed royal के अलावा कुछ भी mode select करने का option ही नहीं आ रहा है, या फिर आप game खेल करके बेख हुए, जैसे ही lobby पे आए, उसके बाद आपको speed royal सो कर रहा है, और उसके आपको देखने के लिए मिलेगी, तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं, हम लोग के mobile में speed royal का problem क्यों आता है, तो यह problem जो है, एकदम basic सा problem है, फ्रेफायर का और यह सुरू से ही आ रहा है, और यह एक ही mobile हमारे ही mobile में बस नहीं आ र लेएर हैं, सभी के mobile में speed royal का problem आते ही रहता है, कभी कभी, लेकिन किसी किसी के में बहुत ज़्यादा आता है, और कोई कोई समय होता है, जिसमें speed royal का problem बहुत ज़्यादा आता है, तो इसी के अपारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले देखते हैं, इसमें speed royal problem क्यों आता है, उसके बात देखेंगे, इसको solve कैसे किया जा सकता है, तो देखो यार, speed royal problem आने का दो reason होता है, एक तो है हमारा internet connection slow रहेगा तब, और अगर हमारा internet connection बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी वाली wifi हमने लगवा रखी है, तब ये problem आ रहा है, इसका वज़ा होता है, free fire की server, आप देखें होंगे, जैसे free fire में update आया है, तो update को देखने के लिए क्या क्या नया आया है, देखने के लिए बहुत सारे player free fire में online रहते हैं, तब इसमें अधिकतर speed royal का हम लोग को problem दिखाई देता है, या फिर free fire में कुछ update आने वाला रहता है, developer team क कुछ कुछ इसमें नया नया चीजें test करते रहते हैं, तब भी speed royal का problem देखने के लिए मिलता है, तो free fire का bug के कराण इसमें speed royal का problem रहता है, जो solve नहीं किया जा सकता, हम लोग के द्वारा तो solve नहीं किया जा सकता, इसको अगर आप report भी करेंगे, या फिर गरीना की team से भी ब पहले बताया, वो हर एक के mobile में speed royal slow करते रहेगा, वो सिर्फ आपका problem नहीं रहेगा, वो free fire का problem रहेगा, उसको कुछ भी नहीं किया जा सकता, और अगर आपका internet connection slow है, तो इसके लिए solve करने का यही तरीका है, कि आप अपने internet को improve कीजिए, या फिर आप अपने free fire को एक बार दिखाई देने लगेगा, जो भी mode आप select करना चाहते है, इस पर रोयल जा सकता है, और इतना सब होने के बाद भी आपका free fire से speed royal नहीं जा रहा है, तो free fire को एक बार आप clear data कर लीजिए, एप info में चले जाईए, और वहाँ पर से clear data कर लीजिए, और उसके बाद आपने free fire को इसको हम लोग solve नहीं कर सकते हैं, तो आपको इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा, जब तक free fire इसको solve नहीं कर देता, तब तक आपको wait करना है, और उसके बाद आपका problem solve हो जाएगा, तो मेरे साथ जब speed royal का problem आ रहाता, तो मेरा तो internet कभी कभी slow होने के करना आते रहता है तो उसको में ignore करता हूँ, मेरा internet slow है, मुझे पता है, लेकिन कभी कभी जब बहुत ज़्यादा आने लगते हो, फ्री fire करना आता है, तो मुझे wait करना ही ठीक लगता है, मैं wait करता हूँ, उसके बाद वो problem solve हो जाता है, तो I hope guys, मैं आप सभी को समझा पाया हूँ कि यह problem क्यो तरीका है, और guys आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को like जरूट कर लीजिए, और bell icon में से all notification को on कर लीजिए, thank you